अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो तुरंती सब्सक्राइब कीजे और साथ में आल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे रिसेंटी टाडा मोटर ने अपनी मोस्ट अवेटिट माइक्रो एक्सवी एच्पी एक्स को सूरकेश किया था आटो एक्सपोर 2020 में जो कि इसका कोड नेम है और इसे हॉर्ट बिल के नाम से भी जाना जा रहा है और कमपनी से लाँच कर सकती है एंड ओप 2020 और अरली 2021 में और एक्सपेक्टर प्राइसिंग की बात करें तो अंडर फाइव लाग की लाँच हो सकती है दोस्तों और जहां तक कॉम्पिटीटर्स की बात करें तो इस सेग्मेंट में कॉम्पीट करेंगी मारुती सुजू की एकनीस महींदरा के यूबी वन डबलो और रेनो की क्वेटिक टाटा के प्रीमियम हैजबेक कार अल्ट्रोज के बाद टाटा के नए अलफा यानि एजाईल लाइट फ्लेक्सिवल एडवांस फ्लेट फार्म पे बेस्ड या दूसरी कार हो भी दोस्तों टाटा की इस माइक्रो एच्वी एक्स को टाटा की मोस्ट प्रीमियम एच्वी हैरियर की तरह ही इंपेक्ट 2.0 डिजाइन लेंग्विज पर तियार किया जा रहा है जहां तक टाटा एच्वी एक्स की डाइमेंश की बाद करें तो लेंथ 3840 mm, विर्थ 1822 mm, वील बेस 2450 mm और ग्राउंड क्लियरेंस तकरीबन होने वाली है 200 mm चले दोस्तों बात करते हैं इंजन की तो इसमें आपको मिलने वाला है BS6 compliant 1.2 लीटर 3 सिलेंडर रेवर टोन पैट्रोल इंजन पाउर प्रफॉर्मेंस की बात करें तो 86 PSP की पाउर 6000 rpm and 113 mm का पीक टॉक जनेरेट करता है 3300 rpm जहां तक ट्रांस्मिशन की बात की जाए तो इ एंड एम्टी गेर बॉक्स का ओप्शन दिया गया है चले दोस्तों बात करते हैं इंटीर की तो कुछ इस तरहों का डैस्पोड लियाउट रहने वाला है अच्छे से चेक आउट कर लेजेगा और इसमें आपको मल्टी फंक्शन 3-spoke, tiltable, leather wrap, steering wheel मिलने वाले हैं जिसके left side आपको audio mounted control right side cruise control की सुभिता दी गई है दोस्तों और इसके अलावा इसके center console में दिया गया है 7-inch का floating touch screen infotainment system जो की support करता है apple car play, android auto bluetooth connectivity, navigation, radio FM, aux and USB को और इसके AC winds और steering wheel और gear knob पे आपको golden inserts देखने को मिलेगा दोस्तों instrument cluster की बात करें तो इसमें आपको altrose के top invariant जैसे ही instrument cluster देखने को मिलेगा और right side analog left side आपको digital instrument cluster देखने को मिलेगा दोस्तों जहां तक rear seats की बात करें तो काफी अच्छी खासी leg room आपको यहाँ पर provide किया गया है साथ में head room भी आपको काफी अच्छी खासी दिया गया है all seats पे आपको headrest यहाँ पे adjustable height adjustable दिया गया है दोस्तों और जहां तक इसके exterior features की बात करें exterior design की बात करें तो कुछ इस तरह रहने वाला है यह रैनो से inspired है दोस्तों सबसे उपर आपको dual function में Harrier की तरही TRL और turn indicator की combination मिलने वाली है और नीचे headlamp unit में projector hat है आपको दिया गया है नीचे silver color का skid plate और उपर आपको यहाँ पे दिया गया है humanity line front grill बहुती जबरदस यहाँ पे लोग देते हैं दोस्तों side profile के अगर हम बात करें तो यहाँ पे बहुती सांदार 16 inch के alloy wheel प्रोवाइट किया गया है जो की काफी different यहाँ पे design दिया गया है जहां तक brake की बात करें तो front में disc and rear में drum brake दिया है और side में आपको door boarding यहाँ पे प्रोवाइट किया गया है इसकी plate silver color कर दिया गया है rare profile के अगर हम बात करें तो कुछ इस तरह का look देता है दोस्तों बहुती सांदार यहाँ पे दिया गया है tail lamp जो की काफी attractive यहाँ पे look देते हैं दोस्तों एक बार यहाँ पे अच्छे से check-out कर लेजिगा night case में मैं कुछ इस तरह का look देने वाला है और इसके top end बेरेट में tail lamp में आपको मिलने वाला है rear parking camera and bumper पे आपको दिया गया है rear parking sensors और यहाँ पे बहुती सांदार tri-aero shape design प्रुवाइट किया गया है इसके rear lock को काफी सांदार बना देते हैं चलिए दोस्तों बात करते हैं data counter की इस micro SUV में मिलने वाले safety features की तो इसमें आपको मिलने वाले हैं दोस्तों dual airbag, ABS-BDVD, reverse parking sensors, reverse parking camera, seatbelt reminder, driver side and co passenger side, engine immobilizer, isopic child seat increase, electronic stability control, hill assist, anti-theft device, front impact beam, side impact, speed alert system, tire pressure monitoring system, keyless entry, push the start stop button, cruise control जैसे safety features provide किये गये है data motor ने auto expo में जो hbx का concept version पीच के है तक करीबन 90% protection version ही है दोस्तों यह थी दोस्तों latest update data motor के upcoming micro SUV hbx यान होन बेर से जुड़ी जानकारी आपको कैसे लेगे नीचे comment section में जरूर बताएगा दोस्तों और एक like दो पनता है दोस्तों चैनल को subscribe के बगार बिलकुल मज़ेगा तो कि मैं अपने चैनल पे रोजाना यूई automobile sector से जुड़ी news, reviews, test drives, walk arounds, comparison, accessories आप से साजा करता है रहता हूँ तो चले दोस्तों आज के रिपर से इतना ही मिलते एक नए वीडियो पे तब तक के लिए thank you, धन्यबाद, जाए हैं कर दो चैनल पे लिए जाए हैं